बूँद अघात सहहिं गिरि कैसें, खल के बचन संत सहजे से। प्रणाम दोस्तों, श्री रामचरितमानस के किष्किंधा कांड में गोस्वामी तुलसीदास जी बड़ी ही प्यारी बात लिखते हैं जो कि हमें एक सूत्र देकर जाती हैं। प्रसंग से आप सब परिचित हैं, जब सुग्रीव जी का राज्याभिषेक हो जाता है और प्रभु श्री राम जी वर्षा के कारण प्रवर्सन पर्वत पर अपने चार महीने गुजारते हैं, तभी भगवान श्री राम और लक्ष्मण भैया आपस में बैठकर चर्चा करते हैं, जो कि हमें कई सारे सूत्र देकर जाते हैं, जिनमें से एक ये प्यारा सा सूत्र प्रभु श्री राम जी लक्ष्मण भैया को समझाते हुए कहते हैं कि हे लखन, बूँद अघात सहई गिरी कैसे। गिरी यानी कि पर्वत, ये पर्वत जो है ये बूंदों की आघात को कैसे सह लेता है, वैसे ही जैसे खल के बचन संत सहजे से। खल यानी कि दुष्ट, जिस प्रकार से दुष्ट व्यक्ति के वचन जो हैं, कठोर वचन, वो एक साधु संत चुपचाप सह लेता है, उसी प्रकार से ये पर्वत जो है ये बूंदों की आघात सह रहा है। तो दोस्तों, एक प्यारा सा सूत्र श्री रामचरितमानस में जो कि हमें ये बताता है कि हमें दुष्टों के वचनों को ऐसे ही सह लेना चाहिए जिस प्रकार से साधु सन्यासी खल के वचन यानी कि दुष्ट के वचन सह लेते हैं, और पर्वत भी उसी प्रकार से चोट सह लेता है जिस प्रकार से एक साधु या एक संत दुष्टों के वचन को पचा लेता है। तो आशा करता हूँ एक छोटा सा वीडियो जो कि श्री रामचरितमानस से लिया गया है आप सबको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप इस चौपाई को और अच्छे से पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।